और थ्री सिलेंडर इंजन है, आप यहाँ पे देख सकते हो। यहाँ पे ये है बीस के के अंदर है, Single phase है, कंडीशन के अंदर एक लाख पच्चीस हज़ार के अंदर, ठीक है।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल के अंदर। तो दोस्तों आज का जो वीडियो है एक जनरेटर के ऊपर होने वाला है। तो दोस्तों ये जो जनरेटर है एक 20 kVA के अंदर जनरेटर होने वाला है और कौन सा कंपनी का है, क्या इसका डिटेल है, क्या प्राइस में मेरे को ये मिला है, पूरा डिटेल आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। और क्या क्या इसके फीचर है, क्या प्राइस के अंदर मिला है, और दोस्तों क्या क्या जो एसेसरीज थे जो मैंने इसके अंदर अलग से लगवाए थे और क्या मेरे को इसके प्राइस मिला है, पूरा डिटेल आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। बने रहिए वीडियो के एंड तक ताकि आपको इस जनरेटर के ऊपर पूरा डिटेल वगैरह मिल जाए और प्राइस भी मिल जाए। अगर आप भी इसे परचेज़ करना चाहो तो कर सकते हो। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों।
तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये है जनरेटर महिंद्रा कंपनी की तरफ से, और अल्टरनेटर जो होता है वो है क्रॉम्पटन कंपनी की तरफ से। देखने में आपको लगेगा कि ये एक बनाया हुआ जनरेटर है, यानी कि इंजन अलग से लिया है और अल्टरनेटर अलग से लिया है, बट दोस्तों इसमें ऐसा नहीं है, ये कंपनी फिटेड जनरेटर है। इसका आपको पूरा डिटेल बताता हूँ। पहले आप देख सकते हो ये जो इंजन है महिंद्रा कंपनी की तरफ से है। ये पुराना इंजन है दोस्तों, काफ़ी यानी कि चार साल के आसपास है। ये रीपेंट होया हुआ इंजन है, ठीक है। और थ्री सिलेंडर इंजन है, आप यहाँ पे देख सकते हो। और पैंतीस एच पी का इंजन बैठता है। अल्टरनेटर आप यहाँ पे देख सकते हो क्रॉम्पटन कंपनी की तरफ से है, ठीक है। और यहाँ पे इसका डिटेल देख सकते हो दोस्तों। यहाँ पे ये है बीस के वी के अंदर है, Single phase है और वोल्टेज दो सौ तीस यहाँ पे देख सकते हो। आर पी एम पंद्रह सौ है, मेड इन इंडिया देख सकते हो, एसी जनरेटर, ठीक है। इसका यहाँ पे आप पूरा डिटेल देख सकते हो, क्लास एच के अंदर आता ही है, ठीक है। और अल्टरनेटर है जो बीस के वी के अंदर मैंने आपको बता दिया है, ये आपको के वी के अंदर आता है, बीस के वी ए अट्ठारह किलो वाट बैठता है। और इंजन हो गया थ्री सिलेंडर इंजन है जो पैंतीस एच पी का बैठता है। अब आपको लगेगा कि जो महिंद्रा का जो इंजन जनरेटर होगा तो महिंद्रा कंपनी का अल्टरनेटर होना चाहिए। दोस्तों ऐसा नहीं है, महिंद्रा कंपनी जो है अपने इंजन के साथ में क्रॉम्पटन कंपनी का अल्टरनेटर यूज़ करता है। ये कंपनी फिटेड जनरेटर है। ये जो है दोस्तों ये क्या होता है कि जो टावरों के अंदर लगे हुए होते हैं डीजी सेट, उन्हीं का जो कैनोपी होता है पूरा पैकिंग एरिया, उसमें उसी में से ये होलसेलर के जो होते हैं वो ख़रीदते हैं इनको ओपन के अंदर, क्योंकि वो ख़राब हो जाते हैं। फिर उन उन्हीं के पास से मैंने ये परचेज़ किया है। इसका जो कंडीशन है दोस्तों मैं आपको बता दूं, यहाँ पे आप फोटो के अंदर देख सकते हो जब मैंने इसको लिया था किस कंडीशन में था, ठीक है। और मैंने इसको लिया था उस कंडीशन के अंदर एक लाख पच्चीस हज़ार के अंदर, ठीक है। बाद में मेरे को इसको अंदर जो इन्वेस्ट करना पड़ा, जैसे कि ये फ्रेम हो गया पूरा और डीजल टैंक हो गया, यहाँ पे देख सकते हो। और फिर यहाँ पे देख सकते हो इसके व्हील हो गए, बीच के व्हील के अंदर का फ्रेम हो गया और बैटरी हो गया, ठीक है।
ये सब कुछ मिला के मेरे को अप्रोक्स पच्चीस हज़ार रुपये का ये खर्चा करना पड़ा मेरे को, ठीक है। पच्चीस का ये खर्चा करना पड़ा और एक लाख बीस हज़ार का मेरे को ये पूरा जो इंजन और अल्टरनेटर मिला था मेरे को, क्योंकि कैनोपी में से निकला हुआ था वहाँ से। और पाँच हज़ार रुपये अलग से खर्चा हो गया, जैसे कि लाने ले जाने का और थोड़ा बहुत, ठीक है। तो दोस्तों क्या है कि अप्रोक्स मेरे को ये एक लाख पचास हज़ार रुपये के आसपास इसका मेरे को प्राइस मिला है, एक लाख पैंतालीस से एक लाख पचास हज़ार रुपये के आसपास। अल्टरनेटर का मैं आपको थोड़ा बहुत डिटेल में बताऊं, ये आता है एवीआर के अंदर। बेसिकली अल्टरनेटर जो होता है एक ट्रांसफार्मर के अंदर भी आता है और कई जो डाइवर्ट सिस्टम भी होते हैं और कई के अंदर एवीआर होता है। एवीआर एक न्यू टेक्नोलॉजी है। ये जो होते हैं ये देख सकते हो, ये बहुत पुराना टाइप का सिस्टम है। एवीआर होता है ऑटोमेटिक वोल्टेज रेगुलेटर, जो वोल्टेज को आपको बिल्कुल ना मात्र डाउन होने देता है, वोल्टेज का आपका बिल्कुल भी डाउन नहीं होने देगा। इंजन आपका कितना भी लोड ले लेगा, कितना भी तेल खा लेगा, कितना भी दब जाएगा, ठीक है। अल्टरनेटर जो है आपका वोल्टेज डाउन नहीं करेगा। अगर 235 कंपनी बोल रही है तो 2-3 वोल्टेज ही डाउन होगा आपका, ज़्यादा नहीं होगा एवीआर के अंदर। इसका कार्ड जलने का शिकायत बहुत हो सकता है, कभी कभी जल जाए तो ढाई से तीन हज़ार रुपये का खर्चा आता है जो एवीआर का कार्ड जो इसके अंदर चेंज होगा वो, ठीक है। बैटरी हो गया, इंजन मैंने आपको बता दिया है। कंपनी फिटेड ऐसा ही सिस्टम आता है, कहीं पे भी आप ट्राई कर सकते। तो अगर अपन इसके बारे में बात करें तो ये इजीली आपका 18 इंच के 2000 वाट 5 इंच वॉच कोल वाले 6 बेस इजीली चला लेंगे, चला लेगा और 4 टॉप इजीली चला लेगा ये, ठीक है दोस्तों। और फिर भी इसके अंदर आप क्या है कि आठ बेस भी चला सकते हो, बट लोअर वोल्टेज को होनी चाहिए, जैसे कि साढ़े चार इंच वॉच कोयल पंद्रह सौ वाट तक के, फिर भी आठ बेस ये चला लेगा। जितना लोड करोगे उस हिसाब की ये तेल भी खाएगा। और डीजल क्या होता है, क्या एवरेज देता है, कैसा इसका आवाज़ है स्टार्टिंग वगैरह, आपको मैं बाद में इसी चैनल पे देख सकते हो, आपको वीडियो देखने को मिल जाएगा आगे के टाइम पे। वीडियो एंड करने से पहले क्या है कि आपको एक बार इसको मैं स्टार्ट करके दिखा देता हूँ कि इसका कैसा आपको आवाज़ देखने को मिलता है। इसका ये आपको चाबी देखने को मिलता है, यहाँ पे इसका स्टार्टर है, ये जैसे कि अपने यहाँ पे इसको प्लग किया, आवाज़ आपको देखने को मिल रहा होगा कितना इसका आवाज़ आ रहा है।
तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए और जनरेटर कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। इसका वेट काफ़ी ज़्यादा हो जाता है, चार से साढ़े चार क्विंटल इसका वजन हो जाता है, साढ़े चार सौ किलो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर इसके टेस्टिंग के साथ में। तो वीडियो देखने के लिए आप होगा, धन्यवाद दोस्तों।